अभी पूरा देश व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर डिस्कस कर रहा था और व्हाट्सएप को लेकर चर्चा कर रहा था। इसी दौरान अब व्हाट्सएप को लेकर एक ऐसी खबर आई है कि जिसको लेकर शायद अब आप सोचने पर मजबूर हो जाएं कि दरअसल खबर व्हाट्सएप और Jio Mart से संबंधित है। एनालिसिस्ट गिरीश मालवी अपनी फेसबुक पोस्ट पर लिखते हैं, मोदी जी के परम मित्र मुकेश Ambani की देश की नई दुकान Jio Mart ने व्हाट्सएप से समझौता कर लिया है। मुकेश Ambani की नजर सीधे लाखों किराना व्यापारियों के बिजनेस पर है। आगे गिरीश मालवी इस पे लिखते हैं, अगले कुछ महीनों में आपके मोबाइल के व्हाट्सएप में Jio Mart का आइकॉन दिखना शुरू हो सकता है, जिसके द्वारा आप तमाम तरह के सामान की ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे। आपके पड़ोस की जो दुकान उनकी योजना में शामिल होगी वो बचेगी, बाकी सब साफ हो जाएंगे, क्योंकि यह ऑनलाइन टू ऑफलाइन मॉडल है जो चीन में काफी सफल सिद्ध हुआ है। इसमें उपभोक्ता को ऑनलाइन उत्पादों को सर्च करने और इसे किसी फिजिकल स्टोर से खरीदने का विकल्प मिलता है। reliance पहले से ही भारत का सबसे बड़ा ऑफलाइन रिटेलर है। फेसबुक ने reliance इंडस्ट्रीज की डिजिटल इकाई जियो प्लेटफॉर्मों में 9.9% हिस्सेदारी 5.7 बिलियन डॉलर में खरीद ली थी। अब जियो के कस्टमर व्हाट्सएप के जरिए सामानों की बुकिंग कर पाएंगे, जिसके देश में लगभग 40 करोड़ यूजर्स हैं। reliance के खुद के भी देश भर में 30 करोड़ कस्टमर हैं जो जियो सर्विस का फायदा ले रहे हैं। ऑनलाइन टू ऑफलाइन के अंदर Jio Mart आपके पड़ोस में स्थित किसी एक मौजूदा किराना स्टोर को 48 घंटों के अंदर रिफ्रेश्ड सेल्फ सर्विस स्टोर में बदल देगा। reliance न केवल किराना दुकानों को वस्तुओं की खरीद में मदद करता है, बल्कि अपने पॉइंट ऑफ सेल यानी कि पीओएस सिस्टम के माध्यम से किराना दुकानदारों को फाइनेंसिंग, इन्वेंट्री मैनेजमेंट और टैक्स रिटर्न फाइलिंग सेवाएं भी प्रदान करेगा। Jio Mart प्लेटफॉर्म पर मल्टीफंक्शनल पीओएस के जरिए किराना स्टोर ग्राहकों से कनेक्ट रह सकते हैं और उनके साथ ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं। इसमें आपके द्वारा खरीदे गए सामान का वितरण या तो किराना की दुकान द्वारा RIL के लॉजिस्टिक इकाई द्वारा किया जाएगा। गिरीश मालवी इसमें आगे लिखते हैं कि मैं यह पहले भी लिख चुका हूं कि भारतीय बाजार में reliance के पास पूंजी, असीमित क्षमता, व्यापक रिटेल आउटलेट और संसाधन हैं, जिससे वह प्रतिस्पर्धा को ही समाप्त कर सकती है। मुकेश Ambani का मकसद देश में रिटेल क्षेत्र में शीर्ष स्थान हासिल करना है और वह यह काम उसी तरह आसानी से कर सकते हैं जिस तरह उन्होंने reliance जियो के लिए किया। लेकिन उनके इस प्रीडेटर अप्रोच से लाखों लोग बेरोजगार हो जाएंगे।
दरअसल गिरीश मालवी इस पोस्ट के जरिए जो बताना चाह रहे हैं वह यह बताना चाह रहे हैं कि अगर reliance अपने मकसद में कामयाब होता है और Jio Mart और व्हाट्सएप की जुगलबंदी के बाद अगर यह पूरा फार्मूला जो चीन में सक्सेस रहा है भारत में भी अगर सक्सेस होता है तो जो स्थानीय कारोबारी होता है, जो स्थानीय स्तर का किराना व्यापारी होता है, ये जो छोटा किराना व्यापारी होता है, उस पर डायरेक्ट असर पड़ेगा, क्योंकि भारत में व्हाट्सएप के 40 करोड़ यूजर्स हैं, वहीं हर घर में जियो और व्हाट्सएप दोनों मौजूद है। ऐसे में जियो और व्हाट्सएप की यह जुगलबंदी आगे चल के स्थानीय स्तर पर बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। अगर आपको यह रिपोर्ट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर यह वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।